सभी भाइयों को नमस्कार। जो भी भाई जुड़े हैं हमारे साथ, ये वीडियो लेके आ रहे हैं जी हिसार स्पर्म बायोटेक एचएसबी, जो हमारा सीमन स्टेशन है, बुल स्टेशन है, वहाँ से ये वीडियो लेके आ रहे हैं। और एक और शानदार मुर्रा का बुल मैं आप भाइयों के सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, जिसका नाम हमने रखा है जी मंगल। पहली बार इसकी वीडियो आप भाइयों के सामने आ रही है मंगल की। इसके फादर मदर की बात करूंगा, ब्यूटी की बात करूंगा, हर मामले में लाजवाब और बेजोड़ है। बताना चाहूँगा जी, हिसार स्पर्म बायोटेक एचएसबी हम हिसार से काम करते हैं। अच्छी अच्छी क्वालिटी के जितने भी ब्रीड के बुल हैं हमारे पास, चाहे वो एचएफ है, जर्सी है, साहिवाल है, हरियाणा है, थार पारकर है, गिर है, मुर्रा है, सारी की सारी जो ब्रीड हैं हमारे पास बहुत ही अच्छी, जहां तक हमने कोशिश की है इंडिया की जो भी सबसे बेस्ट ब्लड लाइन है वो हम अपने सीमन स्टेशन पे लेके आ रहे हैं। जितने भी पशुपालक भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको पता है इस बात का। अभी बात करूं मैं मंगल के बारे में, इसकी मां का दूध 22 किलो और जो अपने यहीं पास के गांव के गोरछी गांव के राजे भाई हैं डॉक्टर राजे पचार, उनके घर पे ये बुल पैदा हुआ। बहुत ही अच्छी जोटी है, लंबी, और जो उसका बाप है ना, उस जोटी का बाप, वो गोरछी गांव का पंचायती बुल है और बड़ा डोमिनेंट बुल है वो। बहुत अच्छी अच्छी कटड़ियाँ रेगुलर मान के चलो, अगर इंडिया के टॉप टेन पंचायती बुलों में गिनती करें तो गोरछी गांव के उस बुल की गिनती होती है जिसकी वो बेटी है, उससे ये पैदा हुआ। फिर फादर की बात आ जाती है तो इसका जो बाप है, जो इसका फादर है, वो सम्राट थे मुकेरिया है, जो गुल्लू डांडीवाल भाई के पास सम्राट नाम का बुल है, उसका ये बेटा है। सम्राट को भी जाना जाता है गुल्लू। पहले मैं गुल्लू भाई की बात कर लूँ, बहुत ही ईमानदार, बहुत ही शालीन इंसान है और बहुत अच्छा पशुपालक, पशुपालन जो है वो करते हैं। बहुत अच्छी अच्छी भैंसें उनके पास हैं। एक भैंस उनकी जो अभी हमारे बीच नहीं है, भगवान को प्यारी हो गई थी, शायद हार्ट फेल हो गया था उस भैंस का। उस भैंस से पैदा हुआ था जी सम्राट, जिसका सम्राट थेमुकेरिया के नाम से वो सीमन देते हैं। उस बुल का ये बेटा है। अभी बात करूं मैं इसकी लंबाई की, ऊंचाई की, तो हमारे अगर ब्यूटी लाइन की बात करें तो टॉप के जो दो चार बुल हैं उसमें इस बुल की गिनती होती होगी। ये देखिए, सींग काफ़ी छोटा है, गर्दन काफ़ी लंबी है, लंबाई और ऊंचाई सारी चीज़ें जो हैं बुल में लाजवाब हैं। देखिए लगभग मेरे बराबर जो है बुल आके खड़ा होता है। पीठ की क्वालिटी, सींग की क्वालिटी बहुत अच्छी है। दुर्भाग्यवश हमारे पास आने के बाद इसका एक सींग टूट गया था, एक आप देख पा रहे हैं जो कि बहुत अच्छा है। दूसरा सींग भी ऐसा ही था। अगर दूसरा सींग इसका बन रहता तो मेरे हिसाब से ब्यूटी के जो कंपटीशन होते हैं उसमें भी ये बुल बहुत अच्छा जो है रिप्रेजेंट करता, बहुत अच्छा जो है परफॉर्मेंस देता। टेस्टिकल की बात करें, पूंछ की बात करें, लंबाई ऊंचाई हर मामले में लाजवाब है। मंगल को आप यूज कर सकते हैं। फादर मदर दोनों लाइनें बहुत अच्छी और केवल और केवल असली ओरिजिनल सीमन के हम लेके आ रहे हैं मार्केट में। हमारे स्ट्रो की जो है वो डुप्लीकेसी नहीं हो रही है। दो लाइनें प्रिंट हैं जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। एक साइड हिसार स्पर्म बायोटेक लिखा है, एक साइड बुल का नाम जो है मंगल लिखा है और इसकी माँ का दूध भी लिखा है। तो बारकोड जो है वो वीडियो में आप देख पा रहे हैं स्ट्रा के चारों तरफ रोटेट हो रहा है। तो ये बुल हमारे सीमन स्टेशन पे थोड़े दिन पहले चालू हुआ था। इसकी सायर डायरेक्टरी में पीछे भी हमने फ़ोटो लगाई थी, लेकिन उस टाइम पे जैसा कि मैंने एक दो वीडियो में और भी बताया है कि हमारे पास आया आया था बुल, उस टाइम की जो फ़ोटो है वो ज़्यादा अच्छी नहीं थी। जिस दिन ये वीडियो आप देखेंगे, जिस दिन ये फ़ोटो आप देखेंगे बुल की, लोग मैं कहूँगा जो भाई हैं पशुपालक हैं वो इस बुल के दीवाने हो जाएंगे। और फिर बात आ जाती है नस्ल सुधार की। जो नस्ल सुधार की जो प्रक्रिया है, सीमन तो एचएलडीबी ने बाद में बनाने शुरू किए, लेकिन हरियाणा में उससे पहले भी अच्छी अच्छी भैंसें जो हैं वो निकलती रहती थी, बीस किलो की, इक्कीस किलो की, बाईस किलो की। उसका रीज़न था हमारे बुज़ुर्गों ने जो काम किया पंचायती बुलों पे। पंचायती बुल भैंसों को क्रॉस करते थे, ओरिजिनल जो है बीज भैंस के अंदर जाता था, ओरिजिनल बच्चा पैदा होता था। और जब से सीमन आया तब से थोड़ा सा मैं मानता हूं कि पशुपालन का जो काम है वो नीचे की तरफ आ गया। अच्छी भैंसें मिलना कम होगी, उसको हमें ऊपर दोबारा लेके जाना है। उसी मकसद से हमने ये काम शुरू किया है। अच्छा बीज दे रहे हैं, अच्छी बीज सीमन की एक और थोड़ा सा नुकसानदेह बात यह है कि सीमन कई हाथों तक जाते जाते जो उसकी क्वालिटी है वो डाउन हो जाती है और बहुत सारे जो Semen Bank वाले हैं वो अच्छी क्वालिटी का ज़्यादा बीज बनाने के चक्कर में उसके अंदर जो क्वालिटी है उसको डाउन कर देते हैं। हम किसी भी तरह का जो है इस तरह का काम नहीं कर रहे हैं। केवल और केवल एक किसान के घर अच्छा बच्चा पैदा हो, अच्छा दूध वाले जो है बच्चा पैदा हो, उस तरफ हम जा रहे हैं। तो बीज चाहे हमारे किसी बुल के 200 की जगह हम 100 ही स्ट्रा बना रहे हैं, लेकिन क्वालिटी ऐसी दे रहे हैं कि आपकी भैंसें गाभिन भी ठहरेंगी और शिकायत का मौका भी नहीं मिलेगा। जो एआईटी हैं, जो एआई करने वाले भाई हैं, उनके लिए बताना चाहूँगा, आप आंख बंद करके हमारा जो सीमन है सप्लायर भाई भाइयों से लें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जो आपको ये उड़ामा मिलता है ना कि बीज से वैसे गाभिन नहीं ठहरती, वो सारा कुछ आप हमारा सीमन यूज करेंगे तो वो बंद हो जाएगा। तो मंगल मैंने आपको दिखाया जी, और केवल और केवल हमारा जो मकसद है वो नस्ल सुधार का, अच्छी भैंस पैदा किसानों के घरों, अच्छी बछड़ी पैदा हों, उसी मोटिव पे हम काम कर रहे हैं। और उसी हिसाब से जिस भाई को दूध के साथ साथ सुंदरता भी चाहिए, लंबाई ऊंचाई ज़्यादा चाहिए, बिल्कुल छोटा सींग चाहिए, वो हमारे इस मंगल को यूज़ करें। बहुत ही अच्छा बुल है, बहुत अच्छे रिजल्ट जो है ये बुल देगा। कैसा लगा जी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। ब्यूटी के साथ दूध भी, और दूध हमारी मेन जो है वो प्राथमिकता रही है। दूध वाले भैंसों के बच्चे ही हमने जो है सेलेक्ट करके हम Semen Bank पे लेके आए हैं। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।